तो और क्या हालचाल दोस्तों, तो स्वागत है नए वीडियो में। तो अपन आज डिस्कस करेंगे बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, जिस पे बहुत समय से बात करना चाह रहा था लेकिन कर पे, कर पा नहीं रहा था। लेकिन मैंने आज डिसाइड किया है कि आज मैं इस पे बात करूंगा। तो क्या पॉसिबल है, कोई पॉसिबिलिटी है कि BCCI और इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को सपोर्ट करे, चाहे इंडियन फुटबॉल को सपोर्ट करे इंडिया में ग्रो करने के लिए ग्रास रूट लेवल पर, मतलब एवरी एस्पेक्ट पे जहां पे सपोर्ट कर सकती है, क्या ऐसा हो सकता है? तो देखो, मैं आपको पहले बता देता हूँ कि जो BCCI एक प्राइवेट कंपनी है, एक प्राइवेट कंपनी है, लेकिन all India football federation sports ministry के अंडर में आता है, इंडियन गवर्नमेंट के अंडर में आता है। जब पहले ही जब BCCI बनी थी शुरुआत में 1927 में, तभी से ही वो एक प्राइवेट एंटिटी, प्राइवेट कंपनी ही बनी थी जो क्रिकेट को रिप्रेजेंट करती है वर्ल्ड में, इंडियन क्रिकेट को रिप्रेजेंट करती है BCCI इंडियन क्रिकेट को, और all India football federation Indian football को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन ये एक गवर्नमेंट की एंटिटी है। तो शुरू से ऐसा चलता आ रहा है और BCCI ने भी बहुत स्ट्रगल करा था शुरुआत में, बट जब वो 1983 का वर्ल्ड कप जीते उनके बाद उनका ग्राफ you know exponentially बढ़ा और फैन फॉलोइंग, स्पॉन्सरशिप, व्यूअरशिप, पैसे ही पैसे, बहुत कुछ आता गया और नो और इंडिया अच्छा करती भी जा रही है क्रिकेट में, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन वही चीज़ फुटबॉल के साथ नहीं हुआ। फुटबॉल की जो गवर्निंग बॉडी बनी थी 1937 में ब्रिटिश राज में बनी थी, और तब की फुटबॉल में अब की फुटबॉल में बहुत का अंतर आ चुका है। लोग टाइम के साथ ग्रो होते हैं, लेकिन इंडियन फुटबॉल ऐसा नहीं हुआ। पहले ही अच्छा था, अब खराब हो गया। 1952, 1962 में आप देखोगे हम ओलंपिक्स में फोर्थ प्लेस पे फिनिश किए, ऑस्ट्रेलिया को हराया, ऑस्ट्रेलिया के जनता के सामने ऑस्ट्रेलिया को धो दिए, जो कि एक फुटबॉल में अच्छी कंट्री मानी जाती है। तो लेकिन अब हमारा सिचुएशन ऐसा रहा नहीं। तो you know हम सबको पता है कि क्रिकेट चाहे football in india में कैसे आया, ये इंग्लैंड के थ्रू आया। जब वो इंग्लैंड इंडिया में तो वो क्रिकेट लेकर आए, फुटबॉल लेकर आए। शुरुआत में लोग खेलते थे कि इंग्लैंड खेल रही है, उनका ये गेम है, हम क्रिकेट खेलकर उनको हरा दिए, तो एक प्राइड की बात होती थी। Same with the football, Mohun Bagan बनी, हम फुटबॉल खेलकर इंग्लैंड को हराते थे, तो इंग्लैंड के प्लेयर्स को हराते थे ना, जो लोग इंग्लैंड के लोग इंडिया में रहते थे, ब्रिटिश राष्ट्र को हराते थे, प्राइड की बात रहती थी, लोग खेलते थे। इसी तरीके से you know grow करा। लेकिन अभी क्रिकेट कहाँ है इंडिया में, फुटबॉल कहाँ है, you know जमीन और आसमान का फर्क है। तो एक बात हमारा क्वेश्चन हुई है, क्या पॉसिबल है कि BCCI समहाउ हेल्प कर, कर सकती है? तो देखो, यहाँ पे दो चीज हमें समझना पड़ेगा कि इंडिया में क्रिकेट तो फेमस है, लेकिन फुटबॉल कहीं से भी कम नहीं है इंडिया में, बहुत ज़्यादा फेमस है। मैं इसका आपको एक उदाहरण देता हूँ। फ्रांस वर्सेज अर्जेंटीना का फीफा वर्ल्ड कप हुआ था इंडिया में, जियो सिनेमा पर 32 मिलियन लोगों ने देखा था। 32 मिलियन इन शॉर्ट 3.2 करोड़ लोगों ने देखा था। ऑलमोस्ट 3.5 करोड़ लोगों ने जियो सिनेमा पे देखा था। अब आप सोचो, जिस कंट्री की रैंक 124 है फुटबॉल में, 124, उस कंट्री के लोग साढ़े पाँच, साढ़े तीन करोड़ लोग जियो सिनेमा पर जाकर मैच देखते हैं। One of the highest in the world था, वन ऑफ द हाईएस्ट, मतलब, मतलब टॉप वाले लिस्ट में आते थे कि इंडिया ने उस फीफा वर्ल्ड कप को देखा था। साढ़े तीन करोड़, ये बहुत छोटा फिगर नहीं है, बहुत बड़ा फिगर है। अगर आप आईपीएल के मैचेस देखते होंगे तो वहां पे जब देखोगे तो you know viewership you know इससे तो ज़्यादा ही रहता है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं रहता, बहुत ज़्यादा इससे नहीं रहता। I think सोलह सत्रह अठारह करोड़ तक जाता होगा। लेकिन क्रिकेट जहां की इंडियन स्पोर्ट्स है, इंडिया में खेली जाती है, इंडिया के लोग जानते हैं, एक एक प्लेयर को जानते हैं, और यहाँ भी नो वर्शिप होता है क्रिकेट का, तो सोलह सत्रह करोड़, और एक फीफा वर्ल्ड कप जो कि इंडिया खेलने भी नहीं गई, क्वालिफाई तक नहीं की, उसका भी साढ़े तीन करोड़। तो आप समझ सकते हो किस तरीके का अपील है फुटबॉल का वर्ल्ड फुटबॉल में, और इंडिया में किस तरह का अपील है। लेकिन when it comes to the Indian national team, Indian football players, तो इंडियन नेशनल टीम अच्छा नहीं करती है। अब क्योंकि इसका बहुत सारा रीजन हो सकता है, you know ये चीज़ें बहुत लोगों को ख़राब लग सकता है जो कि you know Indian cricket को फॉलो करते हैं, चाहे पैशनेटली फॉलो करते हैं, बट ये ख़राब लगने वाली बात है नहीं। देखो, लोग बोलते हैं कि इंडियन क्रिकेट बहुत स्ट्रगल किया उन्होंने, फिर 83 में हमें आईसीसी वर्ल्ड कप जीता है, इसलिए पॉपुलर हो गई, इंडिया जीत रही है, बढ़िया परफॉर्म कर रही है, इसलिए लोग देख रहे हैं। फुटबॉल में अच्छा ग्रो नहीं कर रही, इसलिए नहीं लोग नहीं देख रहे हैं। तो पहले आपको एक बात बताता हूँ मैं, जब क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था 1983 में, जो टीमें वहाँ पे खेली थी वही सात आठ टीमें खेली थी, no Australia, England, India, Pakistan, West Indies, Sri Lanka, South Africa, New Zealand, यही आठ नौ टीमें हैं जो कि यही टीमें अभी भी उतना ही टीमें खेल रही हैं। You know आप उसमें अफगानिस्तान, बांग्लादेश दो टीम और ऐड कर दो तो होगी। अगर आप ये बोलते हो कि अब नीदरलैंड्स खेलने लगी है, स्कॉटलैंड खेलने लगी है, यूएसए खेलने लगी है, तो you know आप अपने आप को खुद मूर्ख बना रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि वो कैसे मैचेस होते हैं और किस तरीके से मैच होते हैं, और उनके प्लेयर्स सारे इंडियन से, स्पॉन्सर सारे इंडियन कर रही है, और नो बडी, कोई नहीं देखता वहाँ के नेटिव लोग। ये आपको सच्चाई पता है कि अभी भी वही आठ दस लोग खेल रहे हैं। और when it comes to the football, football जब पहला बार फुटबॉल हुआ तो तेरह चौदह टीम थी, दूसरा फुटबॉल में सोलह टीम आ गई, दोनों कंटिन्यूसली ग्रो करते, सोलह से अभी चौबीस हुए, चौबीस से बत्तीस हुए, दो हज़ार छब्बीस होने जा रहा है, वहां पे अड़तालीस टीमें फीफा वर्ल्ड कप खेलने जा रही है। तो कंपटीशन नेक्स्ट लेवल का है। हम क्रिकेट में शुरू से ही ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड से खेलते रहे, टॉप नॉच की टीम के साथ खेलते रहे, बड़े टीम के साथ खेलते रहे, तो लोग इंटरेस्ट रखते हैं। लेकिन इंडियन नेशनल टीम जो फुटबॉल की, उनको कभी अर्जेंटीना के साथ, इंग्लैंड के साथ, जर्मनी के साथ खेलने का मौका बहुत नहीं मिला है। इक्का दुक्का आप हिस्ट्री में जाकर देखोगे एक दो मैच खेलने के लिए मिला है, तो कंटिन्यूअस नहीं खेल पाए क्योंकि कंपटीशन बहुत ज्यादा है। क्रिकेट में कंपटीशन बहुत कम है, ये आप एक्सेप्ट करो।
ये बस क्रिकेट में ही हो सकता था कि यूएसए आती है और नॉकआउट राउंड पर पहुंचती है, पहली बार ICC T twenty cricket world cup खेल रही है। ऐसा फुटबॉल में नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल काम है। आप देख ही सकते हो इंडिया ने आज तक कोई फीफा वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं करा है। तो कंपटीशन यहाँ पे ज़्यादा है, ये बात आपको समझना पड़ेगा। तो अगर आप ये दिमाग में रखते हो कि इंडिया ने रिजल्ट बहुत अच्छा लाया है क्रिकेट में तो पॉपुलर हो गया, और भी मैं बहुत सारे स्पोर्ट्स गिनाता हूँ जहाँ की रिजल्ट आए हैं बट उतना पॉपुलर नहीं हुआ, लेकिन फुटबॉल स्टिल इंडिया पॉपुलर है खराब होने के बावजूद, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। It's a it's a world sport, सारी दुनिया खेलती है, आप कंपेयर ही नहीं कर सकते क्रिकेट को फुटबॉल से, आप कंपेयर ही नहीं कर सकते, you know. तो ये बात है। और मैं एक बात और बोलता हूँ, you know, अगर आप इंडियन क्रिकेट टीम से जाकर किसी भी प्लेयर से अगर पूछोगे तो everyone knows who is Messi, who is Ronaldo, सबने देख रखा है फीफा वर्ल्ड कप, सबने देख रखा है। इवन जब आईसीसी टीम ने जीता तो you know Messi का जो तरीका था फीफा वर्ल्ड कप उठाने का, उस तरीके से रोहित शर्मा ने उठाया था। You know this is a truth, you have to accept it. ये ऐसा मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, बट जब आप फुटबॉल में जाओगे तो नो वन नोज कि कौन क्रिकेटर क्या है, no no one knows, no one knows. But ये कोई खराब बात नहीं है, हमारा स्पोर्ट्स है, we like it, हम करते हैं। जैसे ऑस्ट्रेलिया अमेरिका में बास्केटबॉल है, एनएफएल है, अमेरिकन फुटबॉल है, हम भले वहाँ कितना बड़े स्पोर्ट्स लेकिन हम लोग जानते हैं, इसमें बुरा वाले मानने वाली बात नहीं है। तो ये देखो सिचुएशन है, तो ये बात तो क्लियर हो गई क्रिकेट और फुटबॉल। अब देखो बात ये आती है क्या BCCI सपोर्ट कर सकती है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को। देखो BCCI के पास इतना पैसा है, इतना पैसा है कि वो जो चाहे वो कर सकती है। वो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को सपोर्ट कर सकती है बहुत तरीकों से। You know पैसा तो दे ही सकती है, you know पैसा तो बहुत है, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट कर सकते हैं, एवरीथिंग। लेकिन देखो सबसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि सबसे बढ़िया तरीके से कहाँ इन्वेस्ट कर सकती है। जैसे आईपीएल होता है तो कोलकाता नाइट राइडर्स के फ्रेंचाइजी है, मुंबई इंडियंस का फ्रेंचाइजी है, आईएसएल होता है, इंडियन सुपर लीग होता है तो यहाँ भी फ्रेंचाइजी है, मोहन बगान हो गई, बेंगलुरु एफसी हो गई, बहुत सारे फ्रेंचाइजी है। मुझे क्या लगता है कि आईएसएल में नंबर ऑफ टीम्स बढ़ने चाहिए और जो आईपीएल की कोलकाता नाइट राइडर जो क्रिकेट टीम है वैसा ही एक फुटबॉल की भी क्लब बनना चाहिए, एक चेन्नई सुपर किंग्स की भी एक क्लब बनना चाहिए। इस तर... मैं कह रहा हूं कि ऑलरेडी इनका क्लब है, बट क्रिकेट से जुड़ा हुआ बैक क्लब बनना चाहिए, जिससे क्या हुआ कि लोगों को इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा जगेगा। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? क्योंकि जो क्रिकेट प्लेयर की जो स्काउटिंग होती है, जो आईपीएल टीम के लिए बहुत खतरनाक तरीके से होती है, स्काउटिंग लोग करते हैं बढ़िया तरीके से, बढ़िया प्लेयर आते हैं। तो अगर क्रिकेट जितने टीम से आईपीएल में अगर उतनी फुटबॉल क्लब बन जाए और उनको आईएसएल में खिला दिया जाए, और ये बहुत you know बहुत बड़ा काम नहीं है, इतना बहुत बड़ा काम नहीं है। BCCI जब चाहे क्लब से बात कर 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 सकती है, क्योंकि उनके लिए बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत पैसा उनके पास। और you know अगर सही तरीके से कर सकें कि एक चेन्नई सुपर किंग्स की फुटबॉल टीम बन गई, एक एक कोलकाता नाइट राइडर्स की बन गई, एक मुंबई इंडियंस के बन गई, you know उसमें क्या होगा, लोगों का इंटरेस्ट जाएगा, लोग इस स्पोर्ट्स को भी देखना स्टार्ट करेंगे और प्लेयर्स की स्काउटिंग होगी, प्लेयर्स को पैसे जाएंगे, और अल्टीमेटली उसमें भी शेयर होगा you know all India football federation का, BCCI का, कि कितने जो रेवेन्यू उससे जनरेट होगा, मेरे पास कितना आएगा, आपके पास कितना आएगा, तो वहां से भी रेवेन्यू जनरेट हो सकते हैं। तो ये हुआ एक तरीके से सपोर्ट करने का, you know करने का एक मेरा एक मेरा एक आइडिया है कि इस तरीके से किया जा सकता है। लेकिन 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 एक बात यहाँ पे हमें समझनी पड़ेगी कि जैसे इंडिया है, इंडिया में बहुत बड़ा कोई स्पोर्ट्स कल्चर नहीं है। स्पोर्ट्स कल्चर उसको बोलते हैं जहाँ पे cricket, football, hockey, rugby, tennis, everything, मतलब लोग हर सारे स्पोर्ट्स को एंजॉय करते हो, स्पोर्ट्स देखते हो, सारे स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हो, लेकिन ऐसा है नहीं। देखो इंडिया के साथ, India is a not a sports loving country, वो ओलंपिक से ही, मेडल से ही पता चलता है, ठीक है, ये एक सच्चाई है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या होती है, जैसे देखो क्रिकेट है तो क्रिकेट इतने लोग खेलते हैं कि बहुत सारे अच्छे प्लेयर निकल जाते हैं। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे देखो करप्शन बहुत है, इवन क्रिकेट में भी करप्शन है। अगर आप क्रिकेट किसी अकेडमी में ज्वाइन करने के लिए जाओ, बढ़िया खेलते हो, वो आगे बढ़ने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि you know India में चलता है यही चीज़ होता है, same thing happening with the football. लेकिन जो क्रिकेट का जो पूल है, जैसे मान लो सौ लोग हैं तो नब्बे लोग क्रिकेट खेलते हैं भाई, नब्बे में से तुम पचास को भगा भी दोगे चीटिंग करके, तब पर भी चालीस बंदे हैं, चालीस में से चार पाँच दस तो अच्छे निकल ही जाएंगे। लेकिन अब फुटबॉल तो दस ही खेलने वाले हैं, दस में से आठ करप्शन के चक्कर में निकल गए, एज फ्रॉड तो ये वो रिलेटिव्स को आगे बढ़ा दिया, you know, तो उसमें से दो ही बचे, दो अब जाते जाते आखिरी में चौक कर गए। तो ये होता है फुटबॉल के साथ, क्योंकि उतने लोग खेल नहीं पाते हैं और उतना खेलने वालों को मौका नहीं मिलता, तो you know वहां तक आगे बढ़ नहीं पाते। लेकिन ये क्रिकेट के साथ भी करप्शन होता है निचले स्तर पे, बट इतने ज़्यादा लोग खेलते हैं कि अच्छे प्लेयर ऊपर तक चले ही जाते हैं। तो मैं ये बात कह रहा हूँ कि इस चीज़ में देखो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को अलग से काम करना पड़ेगा, इवन सारी सारी सबको काम करना पड़ेगा। तो ये एक चीज़ है जहाँ पे कि BCCI कभी सपोर्ट नहीं कर सकती। यहाँ पे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री को, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को समझना पड़ेगा, चीज़ें करनी पड़ेंगी, क्योंकि हमारे पास इतने लोग फुटबॉल नहीं खेलते हैं। तो ये एक चीज़ है कि सॉल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और रही बात कि जो मैंने पॉसिबिलिटी बताई BCCI का कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को सपोर्ट करने का तरीका जो बताया, ये एक तो है ही। दूसरी बात है कि सीधा वो फंडिंग कर सकते हैं, स्टेक होल्डर बन सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, अपने हाथ में चीज़ें ले सकते हैं। You know हम we grow there, we grow there, हम यहाँ स्टेडियम बना रहे हैं, हम हम वहाँ पे एक फुटबॉल भी स्टेडियम बनाएंगे, you know हम ट्रेन करेंगे अंडर में लेकर लोगों को, चीज़ें तो बहुत कुछ करी जा सकती है। बट अब बात आती है कि क्या BCCI कभी करेगी? तो अगर आप मेरे से ऐसा क्वेश्चन कभी पूछोगे तो मेरा देखो आंसर ये है कि it's next to impossible, बहुत कम चांस है कि ऐसा करे, क्योंकि देखो BCCI को भी पता है कि कितना पोटेंशियल है क्रिकेट में, ठीक है। अगर समहाउ क्रिकेट क्रिकेट से ज़्यादा फेमस हो गया इंडिया में फुटबॉल। फुटबॉल बढ़िया करना स्टार्ट किया, ये बात सबको पता है। अगर इंडिया फुटबॉल में बढ़िया करना स्टार्ट करे तो वन डे आएगा क्रिकेट को ओवरशैडो कर देगा। This is a reality. जब हमारी टीम अच्छा नहीं खेले 124 रैंक पे, तब पर भी हम 32 मिलियन जाके मैच देख रहे हैं फीफा वर्ल्ड कप्स के। कितने लोग रात रात भर जाके को, कोपा अमेरिका के मैचेस देखे हैं, यूरोप यूरोप के मैचेस देखे। तो आप समझो जब बढ़िया करेंगे तो क्या हालत होगा। तो ये डर सबको होता है, उनको भी है। तो मुझे ऐसा लगता है कि BCCI, all India football federation, चाहे इंडियन फुटबॉल को एज ए कंपिटिटर दिखती है रादर देन कि उनको साथ में लेके जा सकती है। तो मुझे नहीं लगता इस पॉसिबिलिटी पे, but you know for the betterment of Indian Indian Indians के लिए, for the betterment of Indian football, for the betterment of sports के लिए अगर आप इंक्लूड करोगे तो हाँ एक अच्छा ऑप्शन है। BCCI को सोचना चाहिए, कर भी सकती है, करना भी चाहिए। लेकिन अब इस पे बहुत सारे लोग ऐसा आगे बोलना स्टार्ट करेंगे, भाई ये लोग फुटबॉल वाले तो हमेशा रोना स्टार्ट करते हैं, इनके पास पैसे नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा भाई, अल्टीमेटली एक इंडियन स्पोर्ट्स है, इंडिया को अच्छा करना है, जैसे क्रिकेट में अच्छा कर रही है ऐसे फुटबॉल में ही अल्टीमेटली इंडियन लोगों के लिए। तो ये सोचना कि लोग रोने लगते हैं तुम भी बढ़िया करो अच्छा करो, भाई बहुत कंपटीशन यहाँ बहुत है यार। यहाँ आप समझो इट्स नॉट अ क्रिकेट की, क्रिकेट में तुमको पता है ना, अभी इंडिया बस क्रिकेट खेलना बंद कर दे तो क्रिकेट खत्म हो जाएगा, खत्म, डेथ हो जाएगा, डेथ, क्रिकेट का डेथ हो जाएगा। If if you don't trust me, आपको जाकर देखो साउथ अफ्रीका को स्पॉन्सर करता है इंडियन ब्रांड, नीदरलैंड्स को स्पॉन्सर करता है इंडियन ब्रांड, अफगानिस्तान की टीम है उनको खेलने के लिए जगह नहीं हो, इंडिया में उनको स्टेडियम जाया था, तुम आके खेलो यहाँ पे, ठीक है। सोचो कितना ज़्यादा इस वर्ल्ड में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए BCCI कर रहा है, बहुत बड़ा है। तो BCCI जहाँ हाथ खींचेगा क्रिकेट खत्म, पूरी दुनिया साफ हो जाएगा, इतना बड़ा वो है, ठीक है। थोड़ा बहुत खेलते रहेंगे तो ऑस्ट्रेलिया वाले और इंग्लैंड वाले, वरना खत्म हो जाएगा। लेकिन दस कंट्री भी खेलना बंद कर दे फुटबॉल, पचास कंट्री भी खेलना बंद कर दे, तब भी फुटबॉल का वही स्थिति रहेगा, वैसा ही खेलते रहेंगे, वैसा ही चलता रहेगा, इतना बड़ा कंपटीशन ही है। तो you know, तो अगर जिस चीज़ में लोग इतने लाखों लोग इतने इतने कंट्रीज लगी हुई हैं कि हमको टॉप करना, हमको टॉप करना, तो वहाँ कंपटीशन है कितना ज़्यादा है और किस लेवल पर, किस लेवल पे हमें चीज़ों को सही करना पड़ेगा, किस लेवल पर हमें प्रिपरेशन करना पड़ेगा, हम उस पोजीशन पहुँचे। तो it is a tough task, ये सबका काम है, सब मिलकर करेंगे तो, क्योंकि छोटा सा काम करने से हमें रिजल्ट नहीं आएगा, रिजल्ट नहीं आएगा। तो इट्स गुड कि बेटरमेंट के लिए हम करें। और ये हम, हम मैं मानता हूँ कि वी आर कभी कभार हम अनलकी है, किस चीज़ में अनलकी है कि हमारे पास कभी एक ऐसा प्लेयर उभर के नहीं आया इकलौता जो कि वर्ल्ड में हमारा नाम करे। जैसे इजिप्ट के पास मोहम्मद साला है, साउथ कोरिया के पास सोन है, हर एक कंट्री में ऐसे, ऐसा प्लेयर आता है। अभी इंडिया को ऐसा मिला नहीं है, और मिलेगा भी कैसे जब आपका प्लेयर अगर इंडिया में खेल रहा है तो कैसे ग्रो कर पाए, क्योंकि ये हमारे खुद ही लेवल मीडियोकर लेवल के हैं, हम मीडियम लोगों के साथ खेलेंगे तो मीडियम बन जाएंगे भाई, हम टॉप कैसे कर लेंगे। वहाँ लोग पैदा होते ही स्पोर्ट्स एकेडमी में जाते हैं, खेलना स्टार्ट करते हैं, चीज़ें करते हैं, तो, तो it's a tough. So those people who think कि, कि इंडियन फुटबॉल को खुद अकेले ग्रो करना पड़ेगा, बहुत बढ़िया करना पड़ेगा, तभी लोग देखना स्टार्ट करेंगे, why you are asking for help to BCCI and everyone else, तो ब्रो आप रॉन्ग हो इस पर। ये out and out different thing है, आपको नहीं पता है तो इस टॉपिक पर रिसर्च करो, फुटबॉल देखो, फुटबॉल समझो, फुटबॉल इतना टफ क्यों है, क्यों सबका ज़रूरत चाहिए होगा इसको ग्रो करने के लिए। If you know you know, if you don't know अब मैं क्या कह सकता हूँ, मैंने पूरा एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। That's it from my side. आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए, क्या BCCI सच में हेल्प कर सकती है, क्या इस तरह कुछ इनिशिएटिव दिमाग से लाना चाहिए, या इंडियन गवर्नमेंट को you know pursue करना चाहिए BCCI को, चाहे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को परस्यू करना चाहिए BCCI कि आप हमें में इन्वेस्ट करें, आप ऐसे करें वैसे करें, you know we give some share. क्योंकि देखो अल्टीमेटली बात आती है कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हो, कितना तुम क्या कर रहे हो, तो you know हमें सोचना पड़ेगा, इतने इससे आगे बढ़ के सोचना पड़ेगा। करप्शन द नेक्स्ट लेवल है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में, आप सबको पता है, but we have to do something good, तो हमें अब काम करना पड़ेगा। अगर हम नहीं करेंगे तो you know आज 124 हैं, एक टाइम पे आएगा कि 140 हो जाए। That is the sad reality. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।